सो फाइनली दोस्तों मैंने brahmastra देख ली है और ट्रेलर देखने के बाद जो एंटिसिपेशन बढ़ा था ना, मतलब जो उम्मीद थी मेरी इस फिल्म से, उस उम्मीद। अब देखो ये जो वीडियो है ना, मैं कोशिश करूंगा कि मैं इसको जितना नॉन स्पॉइलर और जितना हो सके उतना शॉर्ट रखूंगा। तो पहले हम फिल्म के नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम positive पॉइंट्स पे बात करेंगे, ठीक है। अब देखो फिल्म की स्टोरी क्या है ये हम सबको पता है। इस फिल्म के द्वारा बॉलीवुड में अस्त्रावर्स नाम का एक शेयर्ड यूनिवर्स बनाया जा रहा है। देखिए ये स्टोरी जो है ना, ये शिवा की स्टोरी है। अब शिवा जो है उसको बहुत सारे ऐसे विजन आ रहे हैं, लेकिन उसे नहीं पता कि इन सारे विजन के पीछे एग्जैक्टली क्या कंटेक्स्ट है। अब उसकी मुलाकात होती है ईशा से, फिर उसके बाद उसे आगे क्लू मिलते जाते हैं, then वो कैसे गुरुजी से मिलता है जिनका रोल amitabh bachchan जी ने प्ले किया है, और आगे शिवा की जो डेस्टिनी है वो शिवा को कहाँ से कहाँ ले जाती है, ये आपको इस फिल्म में देखने मिलेगा। चलो अब इस फिल्म के नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात करते हैं। अब देखो मैं पहले नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि फिल्म बुरी है, फिल्म अच्छी है, लेकिन फिल्म में फ्लॉज है। सबसे पहली चीज़ जो मुझे इस फिल्म में बहुत ज़्यादा अनोइंग लगी वो है ranbir kapoor और alia bhatt के कैरेक्टर का जो लव ट्रैक है, मतलब उनकी जो लव स्टोरी इसमें है वो बहुत ही टिपिकल जो बॉलीवुड क्लीशे लव स्टोरीज होती है वैसी है। alia bhatt बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, लेकिन उन्होंने जितने भी कैरेक्टर प्ले किए हैं उनमें से उनका सबसे वीकेस्ट कैरेक्टर ये है और सबसे बैडली रिटर्न कैरेक्टर है ये, I must say that. Ranbir Kapoor का भी कैरेक्टर अच्छा है, बट मुझे ऐसा लगता है कि उनका कैरेक्टर और इंप्रूव किया जा सकता था। इसके बाद इस फिल्म के डायलॉग लिखे हैं हुसैन दलाल ने। अब हुसैन दलाल है, उन्होंने ये जवानी है दीवानी के भी डायलॉग लिखे, मतलब अयान मुखर्जी के साथ उन्होंने इसके पहले भी काम किया है। फिल्म के डायलॉग बहुत क्रिंजी है, बहुत क्रिंजी। उसके बाद इसमें एक सीन है जहाँ पे mouni roy का एक साथीदार है, मतलब उसके ही टीम का एक आदमी है, उसको डाइवर्ट करना होता है, तो उस टाइम पे alia bhatt जो वहां पे जाके करती है वो भी बहुत चाइल्डिश लगता है। फिल्म में mouni roy के भी जो डायलॉग है ना वो भी ऐसे थोड़े ना एकदम शुद्ध हिंदी में लिखे गए हैं और कुछ जगह ऐसा लगता है कि वो बहुत ना ऐसा फोर्सफुली वो डायलॉग डिलीवर कर रही है। डायलॉग्स अच्छे लिखे जा सकते थे। हुसैन दलाल के डायलॉग्स आपको इंप्रेस नहीं करेंगे, हुसैन दलाल के डायलॉग्स आपके मुंह से ये चीज़ें निकालेंगे। सेकंड चीज़ ये है कि इस फिल्म का जो स्क्रीन प्ले है ना, वो स्क्रीन प्ले बहुत ही वीक है। मूवी का जो फर्स्ट हाफ है ना, वो फर्स्ट हाफ आपको थोड़ा बहुत इंप्रेस कर लेता है, बट अगेन वो जो रोमांस वाला फैक्टर है ना वो बहुत ज्यादा हावी हो जाता है इसमें। अब देखिए नागार्जुन सर जैसे साउथ के इतने बड़े सुपरस्टार को इस फिल्म में लिया गया है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनको दो तीन सीन देके ही निपटा दिया गया है, मतलब उनका रोल है ना उतना प्रोमिनेंट फील नहीं होता, जबकि उनके रोल को और थोड़ा मिटी किया जा सकता था, ऐसा मुझे लगता है। तो अब बात करते हैं फिल्म के positive एस्पेक्ट्स के बारे में। सबसे पहले देखो फिल्म के जो विजुअल्स है, इतने अच्छे विजुअल्स इसके पहले हमने किसी भी फिल्म में नहीं देखे हैं। फिल्म का जो बैकग्राउंड स्कोर है वो साइमन फ्रैंकलिन ने दिया है। अब आपको ये नाम अगर बहुत नया लग रहा है ना, तो मैं आपको शॉर्ट में इतना ही बताऊंगा कि इस बंदे ने अवतार का जो सेकंड पार्ट अभी आ रहा है ना, उसको म्यूजिक दिया है। तो आप समझो कि इसका बैकग्राउंड स्कोर क्या है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर बहुत अच्छा है और वो उस सीन को ना एक अलग लेवल पे लेके जाता है। We know कि अच्छे विजुअल्स और बैकग्राउंड स्कोर एक सीन को कितना रिफाइन कर सकते हैं, और वही इस फिल्म में हुआ है। फिल्म में जो कैरेक्टर की जो कमबैक सिचुएशन है, मतलब स्टोरी में ऐसा कोई ट्विस्ट आ जाता है जहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि सब खत्म हो रहा है, लेकिन उसी टाइम पे ना हमारा मेन कैरेक्टर या कोई साइड कैरेक्टर जिस हिसाब से कमबैक करता है ना, तो ऐसे वाले जो सीन है ना वो फिल्म में भर भर के है और बहुत अच्छे है। इस फिल्म में वो क्लैप वर्दी मोमेंट है, लोगों ने एंजॉय किया, लोगों ने ताली सीटी बजाई है, इस लेवल के सीन है इसमें। सेकेंड हाफ में जो फाइनल एक्ट है उसमें बहुत सारे विजुअल्स है, बहुत अच्छे फाइट सीक्वेंस है। एंड में जो भी दिखाया है, जो विजुअल हमारे सामने आते हैं वो आपको बहुत इंप्रेस कर देंगे। I am pretty sure कि उससे अच्छे विजुअल्स है ना इसके पहले हमने हिंदी मूवीज में नहीं देखे। अब देखो, अगर आपने ना इंटरनेशनल लेवल का जो पॉप कल्चर है उसे अगर एक्सप्लोर नहीं किया है, फॉर एग्जांपल आपने मार्वल, डीसी ये सब फिल्में नहीं देखी है ना, तो ये फिल्म आपके लिए एक बहुत ही अलग एक्सपीरियंस है। ये फिल्म आपको बहुत पसंद आएगी। बट स्टिल इस फिल्म को हम अयान मुखर्जी का एक अच्छा अटेम्प्ट बोल सकते हैं, लेकिन एक सक्सेसफुल अटेम्प्ट नहीं। आई होप ये फिल्म कैसे वैसे चल जाए, क्योंकि मुझे देखना है कि पार्ट टू और पार्ट थ्री में ये क्या इंप्रूवमेंट करते हैं और फिल्म को और कितना रिफाइन करते हैं। brahmastra जो फिल्म है वो और अच्छी हो सकती थी, स्क्रीन प्ले, कैरेक्टर आर्क, ये सारी बहुत ही फंडामेंटल चीज़ें हैं एक फिल्म की। अगर ये सब चीज़ें बहुत रिफाइंड रहती ना तो ये फिल्म का एक्सपीरियंस और अच्छा हो सकता था, फिल्म का इम्पैक्ट और अच्छा हो सकता था। सो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने फिल्म देखी है तो मुझे कमेंट करके बताइए आपको फिल्म कैसी लगी। हम मिलते हैं अगले वीडियो में।